ये है पेरुनारी राना सिंगं इनके दादा के दादा मिलिक्टरी स्कूल के टीचर थे जब मर्धू पांडी के हाथों में ये गाउं था उनकी वज़े से इनके खांदान का नाम योध्धा हो गया संस्कृति इनके जीवन शैली में दिखती है लोगों को खाना खिलाना इनका सबसे बड़ा परोगकार था कम से कम रोज 50 लोगों को खाना खिलाते हैं बहुत बढ़ दो वाले हैं ये लगिन समय बदला और आज लोग इनके इज़्जत नहीं करते पता नहीं क्यों ये अपने लिए तीसरी बार दड़की देखने आये हैं नमस्ते जीजा जी बात सुनिए बहन ने उल्टी किये शायद गर्भ से है आरे उसे पित हो गया होगा पित नहीं हुआ जीजा जी डॉक्टर ने कहा है प्रेगनेंट है माफ कीजिएगा दरसल पंडित ने मुझसे कहा था कि मेरी बीवी गर्भ होती नहीं होगी क्या हम इसे नौ मेहनी के लिए टाल सकते हैं क्या अगर बेटी हो गई तो मैं यहाँ जरूर आउंगा वनावन मादेवी उनकी पहली बीवी है इससे इनकी चार बेटिया है बड़े दुख की बात है कि एक भी बेटा नहीं पंडी जी के हिसाब से मेरा पुत्र योग नहीं है वरना मैं आपकी इच्छा पूरी कर देती मुझे भी ऐसा ही लग रहा है ये बताओ मैं अगर दूसरी शादी करनू तो उसने अपनी चोटी बहन पंजावन मादेवी की शादी अपने पती से करवा दी थी वो भी बड़े धून धाम के साथ लेकिन भगवान का इरादा कुछ और ही था और पेरु नाही ने तीसरी शादी कर ली छोटी बेटी मंगम्मा अपने क्लास मेट के प्यार में पड़ गई और प्रेगनेंट हो गई जब मा के डिलिवरी होने वाली थी तब बेटी साथवे महिने में पहुँच गई मा, पूरे गाम वाले हम पर हस रहे हैं, कह रहे हैं कि बखरे के साथ उसकी बेटी भी प्रेगनेंट है पंजावन मा देवी के प्रसेय का समय भी आ गया मुझे लगता है हमारे जमिनदार फिर से बाप बने है मतलब इस बार लड़का ही होगा फिर से लड़की हुई है ना, मुझे तो तरस आता है नो औरतों पर सुनिए, मेरी बास सुनिए, अगर ये गावाला हमें आपकी वसियत नहीं देंगी तो चलेगा हमारी बेटी भी बच्चे को जनन दे सकती है ना जी, मेरे बास सुनिए जी आपको सर्फ लड़का चाहिए ना, आपकी ये मनों कामना चल्दी ही पूरी हो जाएगी क्या आपको बेटिया पसंद नहीं है पिता जी हे, मेरे पास आओ, आओ, यहां बैठो, सुनो, अगर मैं तुम्हें पसंद नहीं करता तो तुम्हारा नाम रानी क्यों रखता? अब देखो न, ये महालक्ष्मी रानी, ये वैवहोलक्ष्मी रानी, ये संयुकता रानी, जहां सी रानी और ये नई महमान जो है, ये है पदमावती रानी, अपने नाम के जैसे तुम सब रानी हो, और जहां भी तुम सब की शादियां होंगी, वहां रानी बनकर ही रहोगी, लेकिन ज़रा सोचो, मेरे मरने के बाद तो कोई ऐसा राजा चाहिए ना, जो तुम सब का खयाल रखे कहानी में ट्विस्ट ये था कि उनकी बेटी मगमा ने एक बेटी को जनम दिया, पिता जी, खुश रो बेटी, खुश रो, पिता जी आपको हमेशा से बेटा चाहिए था ना, आप इसे रखेजिए, आपने बेटे की हैसियत से इसकी परवरिश कीजिएगा, मैंने घरवाल से मुझे बहुत खुश हुई, इसे पपड़ो, वैसे मैं अपने नाती को अपना बेटा कैसे बना सकता हूँ, असली खुशी तो तम मिलती जब मेरा बेटा अपने खून का हो, क्या हुआ, कहीं ऐसा तो नहीं, कि तुम अपनी जिम्मेदारियों से भाग रही हो, अब कि ये कभी मा नहीं बनेगी, हरे वा, ये तो ईश्वर का वर्दान है, स्विकार करो से, मालिक, हम सभी लोग मंदिरों में तीन दिन से लगातार प्राथा कर रहें कि आपको बेटा ही हो, और आज बहुत ही अच्छा दिन है, आज वो दिन हैं, जब मुर्गन ने असुरों क ये हैं हमारे खांदान का वारिस, मुझे जितनी खुशी है, उतना ही डरा हुआ हूँ मैं, ऐसा क्यों, अकेला बेटा और उसकी पांच बहने, सोच रहा हूँ उसके उपर कितनी जिम्मेदारियां होंगी, जब मेरे बेटे की सभी पांच बहने शादी करने के बाद अपना अपना घर बसा लेंगी, तो उनके बेटे, भाई, बहन, रिष्टेदार सब के इकठा होने पर, मेरा बेटा सब को कैसे सम्हाल पाएगा। मालिक कोडियार्जू, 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 मालिक कोडिया और यह है सबसे चोटी बेटी का पती मतलब पिता जी महालक्ष्मी आरे बस चालू करने को बोलो ना हम लोगों को देरी हो रही है वैभव लक्ष्मी अभी तक गाये नहीं एक टिपर को मिनी बस में नजर नहीं आना चाहिए ना अरे तू चली जा जब देखो गाना का तिरे ना और ये दूसरी बहन का पती है दो भाईयों ने दो बहनों के साथ शादी की लेकिन दोनों भाईयों की एक दूसरे से बिल्कु अरे बस भी घर उपने भाई की तारीव नमस्ते मेरी मां पदमावती मकर राशी ठिरुवनम नक्षित्र और यह पाच्वी बेन मेरे दादा की दूसरी बीवी की बेटी इनकी सिर्फ एक ही बेटी है मैं अंडाल प्रिया दर्शनी रिशव राशी रोहेणी नक्षत्र प्रेश चुरू होने के लिए सारे बैल इंतजार कर रहे हैं मुझे पूरा विश्वास है कि मेरे आंकल गुडा सिंगमी जीतेंगे आज की रेस में मेरी मामा ही जीतेंगे मामा का नाम क्या है उनका नाम है गुडा सिंगम शीवा गोत्रम हस्तन नक्षत्रम कन्या राशी सव बैलों की चोड़ी रेज के लिए तयार है सब लोग रेडी है 3 2 1 अरे मामा जी कहा है मामा हाई अरे में आप देख रहे हैं कि इस प्रद्योगता में बहुत जबर दखकर हो रही है सबी प्रद्योगी अपना पूरा जोर लगा रहे हैं देख लेखे होती है और को भी अपासी पार दे जाता है आप दिल धातर देखने रहे हैं आपके उन्हों का उसा पर दखने रहे हैं और यह देखिए घुड़ा की पर सेंडा है चब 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 जलते राए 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 सबीके सबीक्षियों की अपना पूरा रहा रहे हैं कब कोई आगे हो रहा है कब कोई जीशा रहा है डिकी कोई जीपना रहा है जीचे है गॉची जीचा प्रशनी आपके जाए जोज़से जोज़से पर जोज़से यहाइ! याह! बाबप माए жवए जादी और पोडिया रसों ने एक साथ पढ़ाई किये थी, चौथी क्लास से वो दोनों एक दूसरे से जगड़ते ही रहते थे खरीब बच्चों के भविश्य को रोशन करने वाले मिस्टर सूरिया, वो आज के इस कारिक्रम में यहाँ पर थोड़ी ही देर में पराय रहे हैं बहुत बढ़िया, तुम्हारे जैसे लोगों की वज़े से अभी तक हमारी परंप्रा जिन्दा है भाया एक माला काफी नहीं है, और दो माला चाहिए मतलब? मैंने तो बस गाड़ी हां की, असल में भागने वाले तो यह है अच्छा ऐसा है क्या? यह लो, तालिया अब बताओ, अब तो खुश हो ना? तुम्हारा नाम क्या है? गुराँ सिंगम भईया नाम बहुत अच्छा है यह लो, तुम्हारे जीत काई नाम? यह लीचे धन्यवाद बैटी नाना जी यह लीचे आइसा, बहुत अच्छा लग रहा है यह क्या चीज़ है? पुदीने वाला चास है, सहत के लिए अच्छा होता है अच्छी बात है, जिस काम से आया हूँ, वो बता के निकलता है आने वाले चुनाओं के लिए अगर आप कहें तो मैं भी खड़ा हो जाता हूँ मुझसे पूछ रहे हो, अगर मैं किसी से कहूंगा तो कोई भी वोट नहीं देगा पूरे गाओं का वोट मुझे नहीं चाहिए, सिर्फ आपका वोट मुझे चाहिए बहुत है क्योंकि आप इस गाओं में अकेले नहीं है, यह पूरा गाओं ही आपका है पूरे 5000 से जादा वोट है इस गाओं में ऐसा है क्या, इतने सालों से मुझे पता ही नहीं है भाई साहब, कार्तिके की तरह ब्रमान का ब्रमन करने से अच्छा कि गनेश जी की तरह सिर्फ आपकी परिक्रमा कर लूँ, मेरे लिए बहुत वजाएगा आप बात तो सही कह रहे हैं गनेश जी लेकिन अभी मेरी बात सुनता ही कौन है अभी तो सब गुना सिंगम की बात सुनते हैं बेटी की बात कर रहे हैं क्या उनको बुलाईए न वो आज खेतों की जुताई के लिए गया है आप एक काम कीजिए आने वाले नौ तारिक को मेरे नातिन की कान की छिडाई के रस्म है अच्छा अगर आप उस दिन आते हैं तो सबी लोगों से मुलाकात हो जाए अच्छी बात है अच्छी बात है मैं आ जाऊँगा चलता हम अच्छा हमारे घर जो भी आता है मुसे ये देते हैं अच्छारी वाज है गुणा मौसी आई है एक मिनट एक मिनट बेटी सबको निमंतर दे दिया है कभी-कभी ऐसा होता है कि जब हमारे घर में फंक्षन होता है तो कोई नाराज़गी के वज़े से नहीं आता है मैं चाहता हूँ कि इस बार के फंक्षन में सभी लोगा है ठीक है सब्सूर जी सर को एक पत्रिका दे दो तो फिर मेरा सिर्फ नाम लिखा उपादी क्यों नहीं लिखी सब लोग जादा पढ़े लिखें इसलिए साथ में उपादी लिखी लेकिन आपने तो सिर्फ दस्वी तक पढ़ाई की है ना डॉक्टर के साथ डियार लिखा हुआ है प्रिंटिंग चलाने वाले वडिवेल जीजा जी के नाम के बगल में गर्व से प्रेस लिखा हुआ है मैं खेती वाड़ी का काम करता हूँ तो मेरे नाम के साथ किसान लिखना चाहिए अगर किसान लिखवाता तो लोग हसते ना है जो हसेगा उसको चपल से मारूंगा गुणा सिंगाम किसान लिखवाई ये गर्व से पढ़ने में भी अच्छा लगता है मैं भी हर मैंने करीब डेड़ लाग रुपे कमाता हूँ हर काम में रिटायर्मेंट है लेकिन हमारे काम में कोई रिटायर्मेंट नहीं होती है कैसे दिन आ गए हैं अपना राश्ट्रिय व्यवसाय सबको याद दिलाना पड़ता है सुपब है अब जवाब दीजे महाशेर अरे बेटा जी यह जो बोल रहा है वो बिल्कुल सही है मेरे ख्याल से व्यवसाय के बारे में किसान लिखना ही सही रहेगा ऐसा कि पिता जी सि हाई फ्रेंज आज अमारे परिवार में कान छेदने का फांक्षिन है मेरी छोटी बहन और भाई का मेरे प्यारे घुड़ा सिंगम पूरा गाउं चौक गया उन्हें देखकर सबकी नजर सिर्फ उनी पर है जाजा की तर्में उनकर स्वागत दिया जा रहा है दादी यह दे है उन्होंने पहले बता दिया था कि वह नहीं आ पाएंगे इसने उनका बैनर लगवाए है छोटे जाट वाग है वह अंदर है क्या है एक यह है जिसके पीछे सारी लड़कियां घूमती रहती है और एक मैं हूँ जिसकी तरफ कोई देखता तक नहीं है क्या जिंदगी है म कृए मामा आप से जो लड़कियां मिलती है एक हजार वॉयां देती हैं और मुझे जो लड़कियां मिलती है नहीं जीरॉ वाट का इनिदेती है क्या किस्मत है मेरी मेरी कुंडली मामा अगर आप कहाँ तो ममी बापा को लेकर आती हूं ठीक है आप हाँ कहेंगे तो काम चुरू करने कर सकते हैं पसीन आ रहे हैं पोचलो पापा भी कह रहे थे कि जल्दी जाना है न तो उस तरफ भी सारू सापको दो किसी दिन सको सरूल मसा चखांगी मैं ठीक हैं सर देखो तो कैसे गुणा को इंप्रेस करने में लगी है बहुत चालाख है लगता है सब लोग मिलकर इन दोनों की शादी करवा देंगे तो हम लोग किसलिए हैं देखती हूं शादी कैसे होती है पून अमी गुणा की बीवी ब सकता है सबसे पहले उसका ही अधिकार बनता है वह बाहर की थोड़ी ना है शुरू हो गया यहां पर विधान सभा मामा इधर देखो यह पांचों बहने ना एक दूसरे के करीब हैं सिर्फ ऐसा दिखाती है लेकिन अंदर यह अंदर बहुत बड़ी गुट बाजी है यह है और वो है गुरूब बी समारों खतम होने दीजे फिर देखिएगा कैसे एक दूसरे की खिचाई करती है यह पर राड़ा सिंगहम जैसा नाना और गुड़ा सिंगहम जैसा मामा बहुत खुशनसीब बच्चों को लिए एक मैने में बाल वापस आ जाएंगी रो मत अरे आई अब अच्छे रुख जा रुख जा रुख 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 अरे यह अभी गले में तेरा भाई दानवीर करने का जो ऐसे लुटा रहा है चल चल बड़े रिती रिवास दिखा रहे हैं यह अपना रिवास सही से निभा रहा है और उनको देखी मूँ चाथा अच्छी के बच्चों को कितने तुला सोना दिया खुल मिला कर अठरा तोला होगा हूँ पहला जब मेरी बच्ची की कान छेदने की रसम हो भी थी तब तुम्हारे पापा ने छेव तोले दिये थे और मामी तुम अपने बेटे के गले में देखो हां मैं क्या कह रही थी कि अप क्या असर जी सोने की जैन है पहना दीजिए अरे बाई किसके घर में जगड़े नहीं होते लेकिन फंक्शन में तो सबको आना चाहिए न यह क्या है जब आप आते हैं तो वो नहीं आते हैं और वो आते हैं तो आप नहीं आते हैं अवी पता चल। चलो सबलिग खहना जो सब लोग खाना खाते हैं चेन अच्छी लग रही है ना फैंक्स गुना ठीक जाकर खाना का लोग तोमारी शादी पूनम से ओगी यह सच है क्या नहीं मतलब मैं सोच रही थी कि अगर तुम अपने मुझे देते तुम मुझे यकिन आरे तुम भी ना किसी की बातों पर दि भाई आज का खाना तो बहुत ही स्वादिष्ट था अब बेटे की कमाई से घर पर बैठ कर खाने का आनन धी कुछ और है सुन बेटे खेती बारी तो तुने समाल ली बहुत अच्छा कर रहा है तू अब सोच रहा हूँ कि घर की जिम्मेदारी भी तुझे साउप दूँ अरे चुप रही है पापा अरे पचास साल से तो मैं समाल रहा हूँ ना मुझे लगता है कि तू मुझसे बेटर समाल सकता है कितना अच्छा हो कि हमारे पूरे परिवार का एक गुरुफ फोटो घर की दिवाल पर लगे और ये मेरी दिली ख्वाहिश है और तब मेरे मरने क आँखों से कभी भी आँशु नहीं आना चाहिए कई मेरी आँखों में आशु ना आजाया रुको रुको अरे रुक जाओ देखा नहीं रोकी गाडी बुड़ी देखकर भी नहीं रोकते हैं बेशारम कहीं कि एक गड़े से इस बुरी को लेकर खड़ी हूँ इसे बाजार मुझे में चलुगी तब दो पैसे कमा पाऊंगी तुम मुझे छोड़ोगे बाजार में गाड़ी वाले तो गाड़ी ही रोकते तुम तो जवान हो छोड़ो मुझे अरे सुन मामा दादी को गाड़ी में भिठा करते हैं ते रहा हुआ झार राँ जा बाज़ा सका पीशा के यृफ इस डाइब जाव पास का पीशा करो कि आए यृफा इऐ यह यह दुनें हाई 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 जोर से जोर से जोर से रुख जा यो दोस्स अरे दुला है तो बूम्म पयूम रहे हैं काला पड़ जाएगा न है सबør्सकिट दूंग भाई लोटा बर के कॉफी दे देना बिस्किट खाते हुए जाएंगे वापस एक एक पौधा दे देना कल वो पेड़ तुम्हें च्छाओं और नाम भी देगा यह गाड़ी बीच में चला रहे थे हमने हौन बजाय था क्या अगर गाड़ी नियटा ही तो पुलिस को बलाऊंगा औ हमारे यकोज बढ़ा हुनگा तो 10 लोग क्म चलेंगे और मैं अनर को ऑनाज नहीं खाना क्या कौंसा ऊच्छेहर रहे हैं जाए दिया कितने साल से कंड़क्टर हो 15 साल से एक दिन किसान बनकर देखो उसकी कि ज़रुत नहीं है उसकी ज़रूट नहीं है तब पता चलेगा कि किसान तकलीफ उड़ाता है पता होता तो दादी को रोड़ पर छोड़ कर नहीं जाते आज के बाद इस बस में सीट नहीं होनी चाहिए निकल रेड़ी मामा ले जा इसे हमाम से अराम से खुश रहो बेटा आधी आराम से बैठ जाइए आराम से कोई नहीं बोलेगा आरी ओके बेबी ओके बेबी चलो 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 ओगया अचा सुन हां मामा ड्राइवर की सिर्वी उखार निया क्या बहुत देर से बैठ कर आ रहा है वह नहीं दादी को वह बीच रास्ते में उतार सकता है इसलिए वह जहां तक जाएगी महाता है सही है मामा दादी के उतरने तक या फिर पार्टी के उतरने तक मामा कवन है पार्टी है लगे रहो लगे रहो मामा उदर अपनी एसी गाड़ी खड़ी है आजाओ आजाओ चलो कos maic पांच रुपे दिए हमने एक रुपेवापेस की यह लूझार होते भी हना तूब नहीं देता टेकेट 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 किधर जाना है कि दर जाना फता नहीं हिए यह किदर जा रही है किदर जा रहे है किदर जा रही वाया पैसे वापस देना भूलिएगा छुट्टे नहीं है मेरे पास आएंगे तो दे दूँगा भाग नहीं रहा हूं एक नंबर की कंजूस मखी चूस लग रही है यह तो जो भी इससे शादी करेगा ना दिवार पर अपना सर तोड़ लेगा लड़की के बारे में गलत नह है मामा साब यह हमारे कॉलेज के एग्री कल्चर डिपार्टमेंट के हैड है आपके बेटे के बहुत सारे आर्टिकल्स आरे अगर वो कॉलेज में आकर स्पीच देगा तो स्टुएंट्स को मोटिवेशन मिलेगा ना अरे ने मुझे यह स्पीच होगा देना नहीं आता अर अरे यार यह तो वही बस वाली है ना संगीत बहुत ही अच्छा है न सिर्फ संगीत ही दिख रहा है क्या मामा समस्थ दर्शिकों का बहुत-बहुत धन्यवाज बड़ी नानी यहां तो यह अब देखिए हमारी चीफ गेस्ट मेरा पोटा आ गया क्या करना मेरी कोई इच्छा नहीं है खौईश है अब हम गुणा सिंधमजी से अन्रोथ करते हैं कि वह मंच पर आएं और दो शब्द कहें मामा मेरे बारे में भी दो बात है वेल्कम सर्थ धन्यवाद नमस्कार आप सबने खाना खाया गया लिक्टी पकड़ने वाला हाथ है पहली बार माइक पकड़ा है तो समझ में नहीं आ रहा है कि शुरुआत कहां से करूँ आपका संगीत बहुत ही अच्छा था अच्छा वैसे बड़े बुजर्गों ने कहा है कि धान का एक बीच और एक अच्छा शब्द दोनों भी एक समान होते हैं जैसे कि अगर हमें एक अच्छा बीच अच्छी जमीन में बोते हैं तो वो सौ गुना ज्यादा फसल देता है जब इन्होंने मुझे यहां पर बु दिया कि मैं किसान बनूंगा और इस काम में मैं बहुत ही खुश हूँ इसलिए मेरे पापा ने मुझे जॉप्शन दिये थे उसके मैं अपने पापा को धन्यवाद करूंगा देखा कृशी हमारे भारत की रीड की हड़ी है ऐसा बोल बोल कर लोगों ने उसे अपनी पीछे छुपा लिया है और हम इससे अंजान जी रहे हैं कुछ लोग इस बात को समझ कर आईटी का काम छोड़ कर खेती करने आते हैं तो उन लोगों को आम जंता पागल के नाम से बुलाती हैं कुछ लोग तो ऐसे भी हैं जो क्रिशी करने वालों को अपनी बेटी नहीं देने की प्रतिक्रिया रखते हैं विदेश में पढ़े लिखे लोग भी खेती करते हैं लेकिन सिर्फ भारत ही ऐसा है यहां किसी को खेती नहीं करनी है जो अनपढ़ है वही खेती का काम करेंगे और कोई नहीं करेगा मैं सिर्फ किसान और कृषी की तारीफ करने के लिए नहीं आया हूँ लेकिन मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ ये मितेन निकाल रहा हूँ, इतेन निकाल रहा हूँ, पितेन निकाल रहा हूँ किसान और कृषी को मिटाने के लिए एक टीम बनाई जा रही है अमीर लोगों का डायेट और गरीब लोगों की भूख दोनों अलग-अलग हैं जब आप ये समझोगे उस दिन पता चलेगा कि किसानों को राशन के दुकान का चावल खिलाना ये कितना बड़ा राश्ट्री अपराध होता है नमल वार ने जैसे हरित करांती की शुरुवात की थी वो हरियारी आज कहीं नहीं दिखती है और नहीं वो करांती देखने मिलती है जनता, सरकार और व्यानिक ये सारे लोग जब एक हो जाएंगे ना तो ही अपने देश का भला होगा जिस दिन नौजवान लोग क्रिशे और राजनीती को जब प्रोफेशन समझेंगे तब भारत शक्तिशाली बनेगा हर एगरिकल्चरल प्रोड़क्ट के लिए गवर्मेंट मार्केट होना चाहिए तब ही किसानों की आत्म हत्या कम होगी क्योंकि आज एक किसान की मौत कल लाखों लोगों की मौत होती है और वैसे भी किसानों को भला क्यों मरना चाहिए अरे इतने बेशरम लोग जब जिन्दा हैं तो हम क्यों मरें इस दुनिया को बनाने वाला सिर्फ भगवान नहीं है अना जुब जाने वाला भी भगवान है अरे हम किसान हैं ये बात गर्व से कॉलर का बात है देखो बच्चो आप इंजिनियर बनिए डॉक्टर बनिए या वकील बनिए चाहो तो आप राज निती में भी जाईए लेकिन साथ में खेती भी कीजिए मेरा तो मानना है कि अगले ऑलिम्पिक में आप कितने मैडल लाने वाले हूँ इससे ज्यादा अगली पीड़ी में कितने लोग खेती करने वाले हैं ये बात बहुत जरूरी है और यही हमारे घर की और देश की जरूरत है मैंने ये सब तालियों के लिए नहीं बोला है कोई किसी के सामने हाथ ना पहला इसलिए बोल रहा हूँ भविश्य में किसान बनने वालों के लिए मेरे धेर सारी शुब कामना है और मुझे जो मौका दिया गया है उसके लिए धन्यवाल मालिक बिटे ने अच्छी स्पीच दी ना अखिर बेटा किसका है मामा आपकी स्पीच सुनकर मन कर रहा है कि पूरा का पूरा ख़जाना लुटा दूँ आपके उपर अब सोने की मुद्राएं नहीं चाहिए वह पचास पैसे वाले किस वस में जाती है वो पता करके बता दे पास ये लीजे नाना जी आपके लिए गरमा गरम सुप अरे वाँ थैंक्स बेटा बेटा एक दिन की चुटी चाहिए थी मुझे क्या बात है सर इतना परिशान क्यों लग रहे हो नहीं बेटा मेरा पुता दस दिन से लापता है मुझे लगा लौट कर आ जाएगा लेकिन बैलों का रिज देखकर वो लौट कर आया ही नहीं वो एक लड़की से प्यार करता था कुछ आदमियों ने उसे धंकाया भी कि दूसरी जाती के लड़की से वो प्यार व्यार ना करें और उस दिन के बाद से वो लौट कर नहीं आया अरे ऐसा कुछ नहीं होगा सर कहीं क्या होगा वापस आ जाएगा पूश्टाच की जिए बेटे ज़रा अब ज़रूर है आप शूपब है कि अची पीश्टी आपने बढ़िया आप दोनों बहुत अची बाते कर रहे हैं जब सब लोग मजाग उड़ा रहे थे तब ताली बजा रही थी बहुत बहुत शुक्रिया अच्छा सुनिये मैंने आपको कहीं तो देखा है कालेज में देखा था नहीं नहीं उससे भी पहले बस में नहीं नहीं उससे भी पहले किस से पहले खुशी में भी और गम में भी जॉली सोडा इस पोस्टर को देखकर मैं चाओ गया था और सोच रहा था कि यह लड़की मुंबई में रहती होगी क्यों खुबसूरत लोग सरफ मुंबई में भी रहती हैं से मॉडलिंग वेकड़ा सिरफ मुंबई होती है यहलू ए मादल नहीं हूँ तो फिर अभिनेत्री हो क्या है है मैं ओनर हूँ ओनर किसका चॉली सोडा कंपनी की ओ अच्छा आप ओनर होकर खुदी एक्टिंग करती है क्यों पसंद कंपनी के ओनर ने स्वर्णा स्टोर के अनाची ने ललेता जूल्री के ओनर ने एक्टिंग नहीं की ये आजकल का फाशन है पाशन टीवी देखने वाले जानत करके अरे मामा क्या कर रहे हो कंप्लेन असा था इसलिए उने बता दिया भाई हर गली में अपना मंडल होना चाहिए है सुनो घर में इतनी सारी कारे खड़ी है ये सब छोड़के लोकल बाश शेरिंग ओटो में सफर करना अच्छी बात है क्या बहुत अच्छा है मामा ये स लड़की को इंप्रेस करना बहुत मुश्किल होता है और वैसे भी अपनी लड़की है तुझे छोड़के कहा जाएगे चिंता मत कर क्या माम मुझे पहले याद दिला देती तो मैं कल केले का पूरा गुच्छा लेकर आता ना बताने ही वाली थी लेकिन किसी काम की वज़े सब क्या है तुम्हारे घर में रहती हूं इसकी देखनी का रिवाच ठुकरा मत देना बनार से साड़ी पहन कर लड़का कॉपी लेकर आती है ना आप भी मुझे उसी तरह देखना मेरी इच्छा है ठीक है वही पूरी करना पागल महां से मिलिया ना चलो गर पे अब इसना सब्सक्राइब कोन है लड़की अपनी विरादरी की है गोड़ा सिंगम की बेहन की बैटी है कितना पाणी है ना सच में है यह यह देखो ना पब्लिक प्लेस में कोई ऐसे दान दिखाता है क्या तो किस गाओं का है कौन है क्यों आप कौन है यह क्या करने आप इस गाओं में पूछ के देख पता चल जाएगा तेरे बाप का नंबर दे क्यों अरद है मेरा फोन अहां बोल बेटी मैं कोडी आर्सु बोल रहा हूं एक जरूरी बात बता दो तुम्हारी लड़की जो है ना बस्टोप प्यार कर रही है यह मेरा फ्रेंड है थोड़ा समाल के रखो हमारे खांदान के लड़कियां ऐसा नहीं करती है मेरी बेटी कहां जाती क्या करती यह द बाइने जैसे बोला ना वैसे तीन सो बार उठक बैठक करने का तू हमारी प्रादी के लड़कों का छेड़ता है हां तुम्हारी या कर रहा है अगर तीन दिन भी लगे तो भी लगाना है चलोट कुना वो मेरा फ्रेंड है गुना ऐसे ही खाड़ों कर बात कर रहे थे और पर गंदी गंदी बाते करने लगे फेरा फोन भी चिल लिया मुझसे उन्हें चोड़ना मत गुणा अजाए गिन भी कि गोड़ों कि अपा ऑ Where About All अधिक आूओर राव उर फिर कर भी में आिकी कि अ कर बाहुी कर रप आर अ हाविक भी कर भी मना है अवाव् 있고 गवाओव वो पर चूब वबानंगा यदाप बाख दो ज एंवाव भी फिर लुटे सब कर दाविए squats अगर किसी की मंगीतर को छेड़ोगे तो तुम्हें छोड़ेगा क्या फोन करके बुला अपने विरादरी के हीरो लोगों को सही का क्यों बै एक लड़का और लड़की हंसकर बात करें तो इसका मतलब सिर्फ प्यार होता है गया और इतने चिंदा क्यों हो रही है हमारे घर की लड़कियों के लिए जाती वोट यहीं ना हम अपने घर के बच्चों को कॉलेज भेजते हैं उनके साथ पढ़ने वाले बच्चों के भरोसे वह लोग अच्छा ख्याल रखते हैं यह सारा खेल मेरे साथ खेला है जातिवाद पार्टी चलाना जात के नाम पर व्यापार कर अपने अरिये में अपना भाव बढ़ने लगा है यह बात याद रखना है अगर उसे किसी ने पिगाड़ने की कोशिश की तो एक बात याद रखना यह कोडियार सू उस पे भारी पड़ेगा चल जा रहे मामा सोडा बोटल के बारे में फूर डिटेल पता चल गया नाम है कनका आहा क्या शुद्ध नाम है तो मेरी मा शियुगामी ने मेरा नाम चाइनीज में रखा है क्या एक लवत पैसे हैं कार में चल सकती है वो इतना धन्वने के बाद भी वो बस में चलती है क्योंकि उसे सा मामा हाज क्यों रहे हो नहीं यार उस लड़की की साथगी उसके चेहरे पर दिखाई दे रही थी मैंने तो उसको डूण लिया आप एक गोगल हो मामा गोगल नहीं गूगल अच्छा ऐसा है क्या घर की कलोती बेटी है आज के बाद कभी रेस्ट करना हो तो ससुरीजी के घर अजिस शरीर अट रहीं लगता है पूरा बकरा ही निगल गया पापा आपने कभी प्यार किया है क्या हाय यह सवाल किससे कर रहा है पता है यह यहीं पर है क्या है पापा आपको उतरने की जरूद नहीं है रोड पर खड़े रोगे अच्छा नहीं लेगेगा इससे पहले रत पर बिठा कर लाते थे क्या कितने का दिया माजी पाप बहुत मेंगा है पापा उस लड़की को दिखिए ना पंद्र रुपे के दो दीजि के लाई किव ते ओसे प्यार गमालेया हों कि अगठा जाड़ेगा प्यार करें लड़के उससे शादी नहीं करते और अगर कर शादीritis प्र पूनम और चंड बुत से शादी नहीं कर सकता और शादी करने के लैएक मैं को समझता भी नहीं प्हुण पूनम से शादी करें तो पूनम नाराज कuiçãoगी आरे यह सारी बातें सोचकर भी मुझे बाऊँ डर लगता जंनी फ़ विए थीक है घ्र ěरी भूषी मेरी थेραगी टो सिर्फ तेरी मा भी पूरे घर को अब कि ये मत कहना कि मैंने पापा से पूछ कर प्यार किया है मुझे फसाना मत अरे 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 ऐसे चोर निगाहों से मुझे मत देख मैं डर रहा हूँ चल बाइक स्टार कर ठीक है एक बात सुन ले तुझे दादी से लेकर छोटे बच्चों तक को समालना होगा बेटे कभी भी परिवार न भी खरने पाए ठीक है पापा क्या जॉमी कैसा है तू जरा पुलिस टेशन आ सकते हो अरे आज शादी है सुब मोरत निकला है मंगल सुतर देना मेरा काम है बात क्या है उदे शंकर नाम के लड़की को जो तुम लोगों ने बहुत पीटा था ना किस ने दिया है गुणा सिंखम ने सर आप आओगे तो दस मिनट में काम खतम हो जाएगा कल नाइट राउन पे कौन गया था सर कलू मली था वाकी टॉकी कैसे कुम हो गया साब इंस्पेक्टर गुणा सिंखम जो बोल रहा हो सब जूट है फोसके और मेरे बीच में दुश्मनी है जूट है तो फिर वहां से भाग के क्यों चले गए जब मैंने किया ही नहीं तो डरू क्यों इसलिए आया हूँ हाँ सुनो सौमी जी सर साब को अक्यले में ले जाके समझा दो हला दुलहन आ गई है भाई आ जाएंगे न अगले दस मिट में भाई वहां पे होंगे कोडियार्सू गुणा सिंग हमने आपके आदमी को उठा लिया है पिछले मैंने बैल की रेज चब चल रही थी तब मास्टर जी का बेटा जिस लड़की से प्यार करता था उससे बात कर रहा था कौन है तू देखो भाई हाथ मत लगाओ देखो भाई जात पात तुम अपने पास ही रखो मैं उस लड़की से प्यार करता हूं उसी से शादी करूंगा सर पर चोट लगनी की वज़े से वह विचार उमर गया यह आपने क्या कर दिया भीया राजनिती करने और राजनिता बनने के लिए त्याक करना चाहिए जैसे इसने किया एविडेंस नहीं मिलना चाहिए इसलिए उसकी बॉड़ी को चला कर उसकी राख को नदिमें बाह दि कोडियार उसों का बैग्राउंड मत देखिये सर इसमें कर्णित मास्टर जी का बहुत नुक्सान हुआ है मैं वहाँ शादी में था और तुमने मुझे यहां बुला के फसा दिया अरे अभी जा सकते हो सच में हाँ कितना हो सकता है 10 लाख 20 लाख 25 लाख बात करके देखते हैं जाके बोल अरे रे मामला भी कर जाएगा आप खुदी जाके बात कीजिए इंस्पेक्टर गुस्टे से मारा था मर गया फाई आर तो नहीं हुए ना मतलब आपने उसको मारा ही आप कुबूल कर रहे हैं हम अच्छा सुरो स्वामी होने वाले मंत्री को सेल के अंदर लेकर जाओ कल कोट मेंने प्रोडूस करना है उठ उठना आज तक सुवामी तुम्हारी तंखो के लिए काम कर रहा था आज पहली बार सुवामी ने सरकरी तंखो के लिए काम किया है पूलिस मुदाबार शादी के बीच मैं भाई को आरेस्ट कर दिया पूलिस तुम मेरी बीवी के भाई हो इसलिए तुम लोगों को अपने घर में रखाई है मैंने गल्ती की यह सब सुनकर मेरे रॉंग टे खड़े हो रहे हैं इस मामली के वाज़े से अगर मेरी कंपनी में कोई प्राब्लम आई ना तो फिर अरे नहीं ऐसा कुछ नहीं होगा जी जाओ जाओ मामा मामी आ रही है अरे मामा कहा जा रहे हो मामा मंदिर में अरे आज हमने नहाया नहीं है कि अरे मामा अरे सुन कांच लगया अरे कांच लगया अरे अंदर चाय पी नहीं या था मामा अरे मेरे कंस मामा मामी को पठाने के लिए परफिले पानी में डखेल कर मुझे मानना चाहते हैं बेड़ा बेटकर आराम से नालो ना कल आके सो के नालोंगा अपना ही है इधर हम लोग फैंसी कॉम्पटीशन में आये हैं क्या है भगवान वेंके ट्रामा पांडुरंगा गोविंदा गोविंदा यह कार्थी के नहीं है सौरी कार्थी के क्या मामा आपको पंचामरित लड़ू का फर्क नहीं पता है क्या चला गया आप सिर्फ खास दिनों में ही मंदिर आती है या हर रोज आती है मुझे रोज नाना पड़ेगा क्या माई लॉड मेरे मुवकिल पर आरोप लगाया गया है लेकिन इन्होंने समाज की बहुत सेवा की है पड़े पैमाने पर व्यापार करते हैं ये, पासपोर्ट को हम कोट में सरेंडर कर देते हैं, आप से विंती है कि इनकी जमानत मनजूर कर दीजित छे साहब कर दोनों वक्त साइन करना होगा मनजूर है मन्जूर साहब अच्छा ये बताओ सुबह के समय साइन करने के बाद रात को तुमारे आदमी कहाँ पर ठहरेंगे होटेल में रूम बुक करके जानता था वो लोग शुबह साइन करने के बाद मजे से मटन पका कर दारू के साथ खाना खा कर टीवी देखेंगे फिर शाम को नीन लेने के बाद नहाँ दोकर साइन करने पहुंच जाएंगे और उसके कुछ देर बाद नाइट शो की फिल्म देखने चले जाएंगे मैं ये सब नहीं होने दूँगा ये कोई साधानन हत्या नहीं है एक छात्र की हत्या है अच्छा तुम्हें तिरूपती कुंड तालाब पता है क्या पता है और ग्रेव का पेड़ पता है पता है वो क्या करता है ये भी पता है जमीन के पानी को खीच लेता है वो पेड़ तालाब को चारों तरफ से घेरे हुए तुम्हें काम करना है तुम्हें हर दिन साइन करने क के बाद सीधे उस तालाब पर पहुंचना है और दस डालियां काट कर तालाब के उस पार उन्हें पहुंचाना है ऐसा करोगे क्या करूंगा साहब आए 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 क्या भाई इतनी जल्दी दर्वासा बंद किये भी ना बैठे हो बंद मत कर जेल में भी ऐसा ही खुला रहेगा इसी तरह रहने दे बातरूम में पानी मट डाल तेशाप की बद्बू से मुझे उल्टी होनी चाहिए पूरे दिमाग को उखाड कर फेकने जैसा मैसूस होना चा भाई ओपर बैठे ना जेल में चाय नहीं देते हैं रहे बेवकूफ जमीन पर बैठना है और जमीन पर ही सोना है मेरे खाने के लिए अलमुनियम की ठाली लेके आ ऐसे ही जेल में देते हैं जेल से बाहर आ गए हो जेल की बात मत करो भाई जाओंगा मैं वापस जाओंगा उस गुड़ा सिंगम को मार के जेल जाओंगा तब तक ऐसे ही रहूँगा बत्तियां बुझा तो मुझे नींद नहीं आती है बहुत घना जंगल है तू अपना मूँ बंद रख क्या है कुछ नहीं तुम मुझसे प्यार कर रहे हो या फॉलो कर रहे हूं प्रीज प्यार ही करता हूं फॉलो कर रहे हो गसम से बूल रहा हूं हां अगर हिम्मत है तो मेरी आखों में देखकर अपनी राइट हैंड को लेफ्ट हार्ट पर रखकर मैं तुम से प्यार करता हूं ऐसा कहकर दिखाऊ आ गलत नहीं है गलत नहीं है बोलो जाए शियाराम जाए शियाराम जाए शियाराम जाए शियाराम जाए शियाराम जाए शियाराम जाए और तुम भी शादी के बाद मेरे साथ बहुत खुश रहोगी कसम से कहता हूँ यही अपना घर है मैं चाओ कि अरे कोई देख लेगा आजा मुझे कुट्टे की तरह इधर उधर भगा कर उस पेड को कटवा रहा है और उधर वो मेरी बहन की बेटी से लव कर रहा है आज तक जो भूला नहीं सकते वैसा हाथसा और ना भूलने वाली भैयानक मौत अपने राज्य में कहां हुई है ये बताओ बहुत है भाई नागर कोईल में बहुत बड़े गुंडे हैं ब्यासर वाडी के मेले में दो टिमों की भी जहड़ा हो गया भाई इन सबसे भी बड़ा बहुत बड़ा पूरा शहर इसके बारे में बात करें ऐसी मौत गुड़ा सिंगम की होनी चाहिए हालो बोलो ना हमेशा हसते रहते हो ऐसे लगता है फोटो के च्वाने के लिए खड़े हो तो क्यों पसंद नहीं है क्या हम इसके लिए भी एस होगे और गया इसलिए मैं तुम्हें पसंद करती हूं ठीक है है अब समय करें हैं है मामा सामने बच्चे तरह बच गया है अरे बच गाल निकाल बच गया और शल्दी खगा आज के बाद भाज रहना बेटे आज को यह नहीं है पापा है असके इस पेर में है उस पर में क्यों मालिश कर रही हो तुम छुपकर मोंच उस पेर में है तो दर्द यहां पर हो सकता है सुनो भागवान है साले साहब को कुछ नहीं हुआ है कभी मेरा तो इतना खायाल रखा नहीं है क्या सफारी देसी मुर्गी का सूप बनाया है थोड़ा सा पियोगे हाथी का पैर नहीं मिला क्या अरे बाप रहे चोट मुझे लगी है तेल का मसाज उसे हो रहा है इस दर्द से जादा वो देखकर दर्द हो रहा है जो वहाँ पर चल रहा है अरे बापर आप क्या कर रही है पंखा जाल रही हूँ अरे बापर बहुत ठंड लग रही है जरा आराम से करो बैबी अमा अब है सुन इतना दर्द हो रहा है क्या हुआ अब तू क्यों रो रही है क तो कोछ भी नहीं हुआ है दो भार गुणा से दुश्मन निकालने के कोशिकी है हाउ ठीक है ठीक है ठीक है देसको बुम सौ्छ सफिक है पापाबने वाली है हां पती के लोग हे लो और नहीं करते क्या हर किसी को कोई न कोई नशा होता है मुझे तो अपने परिवार का नशा है तब ठीक है कोणा को इसकी आदित नहीं है क्या बात कर रही है थीक है अब चलो सब लोग बाहर बैटकर खाना खाते हैं अरे नहीं क्या कर रही है मैं करता हो ना अरे जोड़ना नीले कंठेशंकर बगवान की जय जॉली ब्रो आपके लिए भी बनाओ क्या अब आती हूं मैं गुणा के पास बैठोंगी है अरे बैठा हम क्या चला रहे हैं अरे वहां किसको लोगे मुझे बैठने दो कुणा किल अरे बढ़ते हैं तो मारे जैसे फेस्बुक अपडेट करने वालों के लिए रहे हैं मैं भी फूट पहाँ है सब लोग यहां देखो इस वामी जरा रुच जाए इस वामी यह मारी माता काली माता अब ज़रूरी कहले ना बात कर गया तो बेटा जाए वहां पेच जाए नह मैं तुम्हें अभी देखना चाहती हूं आओगे क्या अरे बाप्रे यह नहीं हो सकता दीदी जीजा जी सब लोग देखने आए हैं भाई को कुछ हुआ तो सब लोग देखने के लिए आ गए हमारे बीच प्यार ही उतना है देखोगे तो पता चलेगा तो अब तुरन तु क्यों मेरे चोटे मामा ने पापा को सब कुछ बता दिया है क्या कह रही हो फिर पापा ने मुझसे कुछ पूछा तो नहीं हम खोदी सामने से बता देंगे यहीं उनकी इज़्जत होगी एक किसान को अपनी बेटी देने के लिए आप इतना सोच रहे हो बढ़े लिखे और पैसे वाले होते हैं उनको देखकर जलने का जमाना चला गया यह सर अब तो जल्दी ही किसानों को देखकर जलने का समय आने वाला है पढ़ाई करके फॉरण जाकर एक लाग रुपे कमाने वाले लड़के से अच्छा तो अपने गाउं में किसान का काम करके दस जार महिना कमाने वाले को मुझे इज़्जत देना आता है देखो समस्या अभी कृषी की नहीं है वैसे तुमने अपने पापा को सब बता तो दिया है ना पापा को लड़की दिखाने के बाद ही मैंने प्यार करने शुरू किया ये तिल्ले नाइकम की बेटी उन्हें पता है ये क्या निया चक्कर है देखो मुझे कोई अतराज नहीं है मुझे पता है कि तुम्हारा परिवार बहुत बढ़ा है मुझे देजी मा तुम अपने परिवार से बात करो उन्हें कोई अतराज नहों तो रिष्टे के बात कर लेना अभी उठा लो अब आपको नोड़ना है आम लोग पील लेते हैं ठीक है मैं आता हूँ चलता हूँ बेटे वापस आओगे अपने बाप की जैसे ही करोगे मैं समझा नहीं अगर मेरे घर पे लक्षुमी आई तो फिर मैं यहाँ जरूर आऊँगा वो मेरी बेहन थी बोल कर गए थे लेकिन वापस नहीं आए बेटी पैदा होगी तो आएंगे बोला था ना अभी तो लड़का पैदा करके फेजा है ना आऊंगा पक्का आऊंगा ससुर जी क्यो बेए मारना यह फैसला कर लिया है उस तरफ से जाओगे तो गहाँ 10 किलोमिटर दूर है और इस तरफ से जाओगे तो गहाँ 7 किलोमिटर दूर है इस तरफ बीच जंगल में आकर मार खाओगे तो कौन बचाएगा तुमें डरना मत इधर जंगली जानवर बहुत है वो तुझे खा लेंगे इसी लिए हमने इस जगे को सेलेक्ट किया है अगर मैंने मारा तो ये सारे जंगली मरने ही जाएंगे बेचारे क्या कर सकते हैं रुचा एक तरकीब बताता हूं तुझे अरे मामा अगर मैं इनके हाथ लगया तो ये मेरे साथ बहुत इंजॉय करेंगे तू क्यों इतना डर रहा है तू तो बहुत ही भादूर है ना क्या भादूर हूं चुआ हूं मैं तो आवाज सुनते फुदक फुदक करके भाग जाता हूं देख भाई भाई भादूर ही दिखाने आला भादूर नहीं होता है जो अपनी कमजोरी नहीं दिखाता है न वो बहादूर होता है तो मैं बहादूर हूँ क्या क्या रे ठत्म हो गया गया हाँ फोन पर ही रो उसकी चीक सुनते ही आपको जमानत मिल जाएगी तुम लोग सिर्फ उसका हाथ पे तोड़ना बाकी मैं आके खुद करूँगा ठीक है भाई हलो ४ डिया हॉस्पटेल है क्या यहां घुड़गुड जंगल में बहुत बड़ा अक्सिनंट हो गया है काफी बड़ा अक्सिनंट हो गया है सर यहां पर कुछ पंद्रा लोग मार खाकर जटमी पड़े हुए है सर आ सर जल्दी आजाये है ना सर उसमें से एक पीला शट पहना हुआ है उसके कान से बहुत खून आ रहा है सर उसमें से जो काला शट पहना हुआ है न उसका हाट तूटकर लेफ्ट हाथ वह बहुत तडब रहा है सर एक एम्बिलेंस काफी नहीं होगी क्योंकि सारे लोग जंगली भैस की तरह लगते हैं यहां पर है अगर तीन अम्बिलेंस भेजेंगे ना तो सबको उठाकर ले जाने में आसान ही होगी आरे हो ना आजाओ यह सब क्यों मामा जब ठीक करना है तो ठीक से करना है अब ही मैं मारूंगा और तू भी मारेगा ओके दिश्या डिश्या अब तो पार बार दो दो न न दो चांड है, है सिटाने बदो है! देख्या रोध जाके उसके तुम ने कुंदो! मामा ऐसा मारो कि उसके दोनों कान के पर्दे भड़ जाए मामा सेयर सेयर छोर्दाने छोर्दाने कि उसके फोर्दाने कान कान के याए मामा नर्दाने जाए खुड़ा कि उसके उसके पर जाए हैं है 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 क्या हुआ तू लाइन पे गया आरोपी कहा है जमानत मिली या नहीं मिले जमानत ना मिले ऐसी दुआ कर जमानत मिल जाए दुआ करूंगा अगर मिल गई ना मर्द है तो सामने आ भाग गये ना इस शादी को रोकने के बारे में सोचा ना तो उन सबका हाश्र यहीं होगा अपने परिवार का कोई हुआ तो चाहे कोई भी हो घर में दो दो लड़किया है फिर भी तुब बाहर की रड़की से शादी करेगा देखा ना बेटा घर में समस्या हो गई ना पापा मैं इसमें क्या कर सकता हूँ देख बेटा मैं उन लोगों के सामने गिड़गड़ा नहीं सकता अगर किसी ने भी मना किय ना तो हम जित से कहें कि उससे शादी करनी होगी उसके लिए तुराजी है ना सबको मनाना मेरी जिम्मेदारी है पापा आप अक्सर कहते हैं कि सबके साथ आपको एक फोटो निकल लें यह जरूर होगा पापा क्या मामा बिजली अंदर भी कड़क रही है बाहर भी कड़क रही है आपने तो ऐसे बोल दिया मामा कि जैसे मामूली स्कूल के बच्चों को बुला करके ग्रूप में फोटो निकल वाना है लड़कियों को बुला करके उससे रजिस्टर मेरेज कर लें उसके बाद बच्चा पैदा करने का प्रोसेस शुरू कर दीजे उसके बाद कंप्रुमाइज होगा ना तो सब कुछ ठीक हो जाएगा इसमें कम से कम तीन साल लगेगा एक लोटार बेट सीट ले करके हर घर में जाके पंचात करेंगे ना तब यह समस्या का समधान होगा तो इसे डरा क्यों रहा है डरा नहीं रहा हूं मामा इट्स प्राक्टिकल आपके मा मेरी मा नहीं है महालक्षमी है मेरा मतलब सती लीलावती किसी को अपने पैर पर गिराने के लिए सोच ले ना तो अपने पती को भी नहीं छोड़ती माता मुझे माप कर दे बिलकुल रड़ चंडी है वो आई मेन एकदम चंबल की डाकू एक्शन किंग छोड़ मुझे छोड़ दे क्या है यह और तीसरी समयुकता आसूं की नीद आसूं ही उसके हथियार है वो उसके जरिये सब कुछ हासिल कर लेती है तुम्हारे अंदर ज पांचवी बहुत प्यार करती है वो सिर्फ अपनी बच्ची के लिए जी रही है क्योंकि सरकारी वकील इस मामले में सफाई नहीं पेश कर पाए इसलिए ये अदालत तुम्हें जमानत देने का फैसला सुनाती है इन सबसे अगर हम डर जाएंगे तो आम इंसान बन जाएंगे यार चल देख लेंगे अरे ये क्या उसी का फूण है यार है हां analyze क्या ये सब लड़की भी पसंद कर ली चारी भी कर रहे हो उसके मा Κल मिला कर एकतरफ राम scamp he habrfour को संबहentre अभी तो शुरुवात है मामा, आर्डर के हिसाब से पहले मेरे घर गाड़ी लेकर चलो, वहाँ से शुरू करते हैं कोड़ कोड़ ने यूख्या कोड़ निया क locksонов और कि न मे pointless कोड़ नुखर में सत्यागरा करके यहां पर यह है चल अंदर चाहर टोम लोग को शर्म नहीं चलू जाओ यहांसे क्या जी हमारी विरादरी को लड़ने मालें को ऐसे बोल रही है तो किस के सामने बोल रहे हैं वह मेरे मामा हैं उनको हक है मुझे नाटने का कि यहां से निकल जा अपनी शकल दिखाने की दुरत नहीं है इसे बोल दे यहां से चला जाए कि अधिक है अधिक है अलो कौन क्या मैं तेरी दीदी बोल रही हूं दिदी बोलो दिदी चार पाच लोग कि अधिक है अभी आराओ कौन से दि यह पूछा तो चिलाने लगी कौन सी दिदि यह पूछूंगा तो जांसे मारेगी अगर तेरी मा ओती तो तुझे फोन कर ती ना कौन להसकती हैंhalten धी सी तीसरी दिनों मेंसेंग पाटो कि दूसरी होगी अगानों में वाही भूना सब से मार खाने माध वही पीछ सब उसी को पेटके कहा हमला हैं मेरे मोसा को देखते हैं मारो ठीक है ठीक है ओम सबस्पारों नड़ो अजरो मत कुछ कुछ कर दो अगर जगदा तो तुझे फोन करके क्यों बला थी मैं काफी नीं पूरा हो रहा है तो तेरी जी जाजी सुल्जाने के पुशिश कर रहे हैं मामा मार खाने वाला मेरा बाप है क्या अभी आता हूं अरे उदर मेरा बाप मार खा रहा है तुझे खाने की पड़ी है मोटी कहीं कि आकि तुझे बताता हूं अरे जल्दी चलो मामा जल्दी चलो क्या कर रहे हो काड़ी जल्दी खुबाओ बैठने दो चलो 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 अब हाद लगा फे दिखाई ने सोच्राइब की दूशने वाला कोई नहीं है तुझे लोगों का बाप आ गया है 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 कि यह ले है है जोट ना नहीं है कोई भी मेरे जीजा जी पर हाथ उड़ाएगा ना तो उसके टुकड़े टुकड़े कर दूँगा क्या हुआ था तो ये लोग मेरा पैनर हटाकर उसका लगा रहे थे तुम ने नदमर से बालेंस नहीं था इन मेंसे किसी का फून चीन का फून का फून किया था एक अची ख़बर सुनाने आया था इतने में यह सब हो गया यहर शादी के बारे में में वही तो अब तक उस बु और क्या है किया किया काथ कॉन है वो प्यार करता हूं उनका भी ब़त बड़ा परिवार है प्यार करता है तो अच्छी बात है पर मैं तो किसी पहचानविला लड़की से शादी करता तो अच्छा रहता ना मैंने तुछ से यह सब कहा ऐसा किसी से भी क्या नाम था मैं नहीं बोलूँगा तुम्हारी शादी में सबसे आगे मैं खड़ा मिलूँगा धन्यवाज जी जा जी ठीक है इसलिए बोला था ना मामा पहले मेरे घर आने के लिए देखा ना कैसे पॉजिटिव वेवस आ रहे है अभी तक मेरी बात खत नहीं हुई है बोलिए ना जी जा जी मेरी सिर्फ तीन ही कंडिशन है लो अब मेरा बाप शुरू हो गया पहला नेम्स श्रीमान तामर मलालन सेंडियार बीए पत्रिका में पहला नाम मेराना चाहिए और अक्षर बड़े और शांदार डबल कलर में ह नेम्स में मुझे कोई बेज़ती नहीं चाहिए ठीक है जी जा जी दूसरा अभी नहीं बताओंगा वरना तुम लोग टेंशन में आ जाओगे तीसरा रेशम की धोती और साथ में कुर्ता और पांच तोला सोना तू अपना मूँ बंद रख गुणा सिंगम की शादी में ट यह शादी में इसलिए कर रहा हूँ था कि आप दोनों भाई मन से गिलेशिक भी मिटा सको पापा की यह इच्छ है क्या कहा गिलेशिक में मिटा दें यह कभी नहीं हो सकता यह कभी हो ही नहीं सकता यह चुपकर जाए यहां से मैंने उसको अपने कंधे पर उठा कर पाला था जायदात की लालच में बड़े लोगों के सामने मुझे बेज़त करके कोट लेकर चला गया कहा कोट में अंडरलाइन उसकी ऐसी नियत की वज़े से ही भगवान ने उसे बच्चे का सुख भी नह हजाएंगे हजारों के भीड की बजाय अगर अपना भाई साथ हो तो खुशी अलग होती है जब तक मैं जिन्दा हूं न यह मुम्किन नहीं है शायद रिष्टेदार की जरूत ना पड़े लेकिन जब माथ होती है तो इंसान की आखरी इच्छा यही होती है ना कि अर्थी नहीं बुलाओंगा तो फिर मैं तरी शादी नहीं करवाओंगा अरे तुम क्यों से खामोश बैठी हुई हो पती सिर्फ बोलता जा रहे है और तुम पहाड की तरह निगल कर बैठी हुई हो चलो जाने तो तुम लोग ऐसे ही रहोंगे मामा देवी आ गई है तुम लोग मुझे ऐसे छोड़के कहां जा रहे हुँ है अब तक आप MLA बनकर संस्याद में पैट चुके होते लेकिन उस गुणा सिंगम ने आपको चौराए पर बिठा दिया उसे छोड़ना मत कैसा है तो मैं ठीक हूं भाई आप नहीं आये तो मैंने शादी कैंसिल कर दी मेरी शादी आपकी मौझूदगी में होगी अगले मैंने चार तारीक को शादी है आप जरूर आईएगा कार्ट फिर से प्रिंट होने को दिये हैं तुम लोग जाके खाना खालो आप लोग लेकिन अब मैं किसी का खून करके जेल जाने वाला हूं भाई तु फिक्र मत कर तु शुब मौरत में शादी कर ले जब तक आप बाहर नहीं आएंगे ना मैं शादी नहीं करने वाला जिस दिन आ आप आएंगे उसी दिन मैं शादी करूंगा भाई गोना सिंग हम को आपके इस प्यार नहीं मुझे बांद कर रखा है आज सुन ये घाना भे आजाया हूं मैं खुशकपरी बताओं इससे पर ने थोड़ा खाना फालेता हूं क्या है बोलना आप मुझे चिकन खिलाने वाली हो, और मैं आपको शादी का खाना खिलाऊंगा, पहले बोल कर दो, देखो, तु शादी कर, बच्चे कर, और बच्चों को मुझे देदे, मैं अपने हाथों से पालूँगी, बहुत ज्यादा पैदा करके देदू, आदे, मैं तेरे बच्चो का सुसु चिची सब साफ करूँगी, क्या खाने के टाइम पर लेट्रिंग पर शाप की बात, अच्छा लड़की कौन है, कनका, फिर चंदा, हमने तो सूचा था कि तु चंदा से शादी करेगा, किसी से दिल लगा लिया, गलत नहीं है, आशिरवाद दे दो, अच्छा कि तुम शादी करने वाले हो, कहां कर रहे हो, उसी बेवकूफ की बेटी से कर रहे हो, जानता था मैं, तू ऐसी हरकत करेगा, उसने मुझे शादी में आने से मना किया होगा ना, खाना खाले, सीना ठोक के बोला होगा, कि उसने मुझे पाल पोस्कर बढ़ा किया है, एक नं बात सुनों वह आदमी शादी में नहीं आना चाहिए बस मैं कुछ और नहीं चाहिए अगर बुलाना हो तो इन दोनों को ना बुलाओं क्या बात है इच की आ रहे हैं दोनों भाई जायदात के लिए जखड़ा करने यह अच्छी बात नहीं है जीजा जी आप दोनों को एक सा अधिक कर दी ना मैं भी नहीं खाना खाऊंगा मटन ठीक से नहीं पकाया बहुत से भी हूं मैं अरे मामा आई यह लोग ऐसे हैं तो जिन माओं ने लड़कियों को जरुम दिया वह क्या करेंगी मामा पड़ोस का घार है कैसी ओ मैं ठीक हूं तुझे क्या करना है तुम लोग तो खुश हो ना भाई साब कहांब रहा है गए होंगे कहीं रोजी रोटी की तलाश में एई ऐसे दर्वाजे के पीछे बैटकर आंसू बहाएगी तो चपल से मारूंगी अच्छा मुझे आप हाँ सुना मैंने खुश रहो वो भी वहाँ अच्छी लड़की है आप देखोगी तो आपको भी पसंद आएगी आप सब आओगे तभी तो शादी होगी ना मैं कैसे आ सकती हो ए सुन अगर तुझे जहर वगेरा पीना होना तो दर्वाजा खोल कर पीना परना मर के साड़ जाएगी है चुप-चप बैठी है बिचारी क्यों बढ़का रही हो उसे सब की वज़े तू ही है अब मुझे गुसा दिला कर और बोलने पर मजबूर मत कर अगर मैंने कुछ उल्टा सिदा के दिया तो सब लोग मुझे ही बुरा कहेंगे रुक जाओ चंदा दर्वाजा खोलो चंदा चंदा जब से पैदा हुई है चितना अपने बाप का नाम नहीं लिया होगा उससे ज्यादा तेरा नाम लिया है उसने तुम पढ़ी लिखी लड़की हो तुम्हे खुद बताना चाहिए कि अच्छा बुरा क्या है अच्छा मुझे तुमसे बात करनी है दर्वाजा खोलो ना मैं तुम्हे नापसंद नहीं करता तुम एक बात बताओंगा तो तुम खुद समझ जाओगी खोलो दर्वाजा ठी जाओ यह ऐसे अभी तू शुरू करेंगे तुम गाव में हर कोई मर रहा है पता नहीं मुझे मौत क्यों नहीं आ रही है मैं क्यों इस घर में बहु बन कर आई मेरी किस्मत ही फूटिया है अरे नहीं उठाओंगा तू कर यह कौन से नंबर है हेलो है कॉन है हेलो है जुल जींगत में सालाबात कर रहा हूं हमारे रा यह में जिनकी शुब मूद्վ मेंशादी होती वह साली केहलाते है तुम कौन से वाले हो जी जुछा जी गुणा सिंगम बोल रहा है удив Já अच्छा आप कहा हो अभी क्या बात है बोल ना दूच्छ चा कर लेना और मैं शादिया नहीं करने वाला अब तक तारीख पकी नहीं हुए उस दिन आप कैसे बीजी हो सकते हो तो जिस दिन भी शादी करें आपने आपको पीजी कर लूँगा ठीक अभी आप कहां पर हो तेरे घर में शादी करके जो मैंने पाप किये ना उसको धोने के लि जी जाजी बस निकल गई क्या बस नहीं निकली और नहीं मैं काशी गया अब ही आजा जा जिसकी सरकार बंती है वो बस घढड़ा खुदने के लिए लग जाते हैं अब नहीं उटाहूं गहां पॉन करना वह उठा नहीं रहे यार गाड़ी भी कही किवेश एउनकी देखो अपॉने का फ़ोन है क्या उठाओ तक मैनी का फ़ोन है क्या हुआ आखुआ का लुगा अब अभी तुम्हारे साथ आज़ा हूं तुम्हें मेरे साथ लाना है इसलिए तो मैं इतनी मुसीबद छेल रहा हूँ अरे मामा उनी का फोन आ रहा है मत उठा मत उठा बहुत ज्यादा तकलीफ हो रही है ना जानू अरे फोन तो उठा मामा अरे फोन तो उठा हेलो आप बोलो जी जा रहे अपनी शादी के चकर में तु मेरे घर से मयत तिका लेगा या आप क्या बात कर रहे हो मेरी बीवी ने जहर पी लिया है बड़े ऑस्पिटल लेके जा रहे है अगर उसे कुछ हो गया ना तो मैं किसी को छोड़ने वाला नहीं क्या हुआ मामा उसन क्या दिती जहर क्यों पी लिया अरे आप ट्रीटमेंट कीजिए ना मैं क्यों जहर पी उगी जिसको तुमने शादी करने का सपना दिखाया था वो जहर पीकर अंदर पड़ी है तु पागल है क्या क्यों किया तुने ऐसा पढ़े लिखे लोग सुसाइड करने पर तुलेवे हैं यही सिखाया जाते हैं तुम लोगों को एक जहापड़ दूँगा सर इसका ट्रीटमेंट करो वो जो बैठी है वो ट्रीटमेंट नहीं करने दे रही फरस्टेट दे दिया मैंने एक कामकर तु इससे शादी करेगा ऐसा वचन दे मुझे क्योंकि अब मैं इसे समाल नहीं सकती वर्ना यहीं पर मरने दे इस लड़की को अरे पागल हो गई हो उम्रह में बड़ी हो यह देखूंगा भी नहीं शादी की बात करने का समय है क्या है एक कामकर इससे यह फैसला मैंने क्यूं लिए तुम्हें समझ में नहीं आया ना ठीक है उस लड़की से बात करके मैं तुम से शादी कर लेता हूं कौन सारू मैं काउन सारू हरे नहीं मैं तू अब अभी अभी क्या उसे वचन दे यह बच जाएगी है कि अब है कि अब है कि अगे ज़ेक कर रहा है जो बाद में धर यह अरे ममामा रुको रुकों कुछ नहीं हुआ है अरे वो ठीक है मैंने जूट बोला था मामा अपती ने फोन करके बोला कि उसकी बीवी ने जहर का लिया है आकर देखते हैं तो उसकी बेटी लेटी हुई है अरे उसकी माने जान मुझकर उसे जहर पिलाई होगी ताकि वो तुमसे वचल ले सके उसका क्या होगा तुम जिससे प्यार करते हो देधी ना टक कर सकती है लेकिन चांदनी यह सब नहीं कर सकती उसके नजरों में सवाल है कि क्या मैं उसे मारना चाहता हूँ मैंने गलत कर दिया ना पता नहीं क्यों मैंने उस दिन बास में उसको देखा यह सारी मुसिबत मेरी वाशे से है मामा ऐसी बाते क्यों करते हो कोई नहीं है मामा कोई नहीं है मामा जी चुपके से नहीं सुन रही है मामा इस शादे के लिए कितनी तकलिफ उठा रही है ये बात मैंने उसे बता दी थी उस दड़की ने कहा थे कि मुझे सब कुछ लाइब दिखाओ मैं देखना चाहती हूँ कि आखिर चल क्या रहा है वहाँ पर उसने कहां से सुनना शुरू किया वह वहीं दीदी के घर से ही साथ में रहकर मेरे साथ खेल खेल रहा है ऐसा नहीं है मामा वह चल जाए मामा मेरे पास सुनो मामा मुझे तलाग दे दीजिए ये कैसी बाते कर रही है तू मुझे तलाग दे दीजिए साट साल के हो गए अब आपको तलाग की क्या जरूरत है लोग आपे हसेंगे नहीं क्या क्यों पच्चास साल की उमर में बेटे के लिए घूम रहे थे तब लोग नहीं हसे थे ये तो कैसी बाते कर रही है, तेरी जबान कटके गेर जाए, बस कीजी मा, इस घर में बहुत जीलिया मैंने बस हो गया, अब मैं चैन से जीना चाहती हूँ, परिशानी को और मत बढ़ाईए, मुझे तलाग दे दीजिए, क्यों ऐसे बात कर रही हो मा, तुम क्यों मुझे तकलीफ दे रह अपनी जाओं का गलाग उटकर इनके साथ चली आई, आज तक अपनी पूरी जिन्दगी मैंने बस इनहीं के हिसाब सजी है, और उस भगबान ने मुझे बेटा देने के बजाए, एक बेटी दी वो भी बेजुबान, मासूम है, जब उसकी शादी हो रही थी, तब मैंने और शादी के दो साल बाद ही, उस शराबी ने उसका मंगल सुत्र छीन लिया, उससे कहा कि वो दूसरी शादी नहीं करेगी, और तुम सब लोगों ने भी उसे वैसे ही छोड़ दिया, 65-70 साल के आदमी शादी के लिए लड़की ढून रहे हैं, और उस 25 साल की लड़की के बारे में हमने कभी नहीं सोचा, काम वाली को पैसे ना देने पड़े, इसलिए मेरी नातिन को इस घर की नौकरानी बना कर रख दिया, यही ना, बस बहुत हो गया, आज के बाद मैं अपनी बेटी और नातिन को खुद ही सबाल लूगी, मा, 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 रुजाओ, मा, कहां जा हलो, आप से मुझे बात करनी है, ना कला हूँ क्या, आजी मिलेंगे तो अच्छा रहेगा, ठीक या आता हूँ, आए, नमस्ते, बेटी, यह क्या, घर आए, मैमान का स्वागत करना चाहिए, उससे मैं नहीं जाना चाहिए, आओ बेटा, काफी लेकर आओ, ठीक है, देखो बेटा, यह मेरी बहन है, नमस्ते, आपके पिता से शादी होने वाली थी, आपके खांदान में लड़की नहीं देना है, इसलिए जगड़ा कर रही है, वो सब तो छोड़ो, मेरे खांदान में शादी चित्रा और पूर्णिमा मूरत में होती है, तो यह शा अगर जहर पीने की वज़े से कुछ हो जाता, तो क्या करते हम लोगा, तो फिर हम सब लोग यहां पर क्यू है, उसे किसी और से शादी करने के लिए छोड़ देंगे क्या, हाँ सही का, समझाईए इसे, तू घबरा मत, वही तेरे गले में मंगल सुत्र डालेगा, और इसे क जाता है, तू आपर क्या कर रहा है, यहां के बैट, यह रोजगाना तो अगर आज की बात मैंने किसी के भी मूँ से उसकी बात सुनी तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, तो मुझसे पूरा कोई नहीं होगा, तो मानिक राओ की बेटी आखिर भला जहर कैसे पी सकती है, आपको हाट अटक आया, जूट बोलकर वहां जाकर चित्रा पोणिवा में शादी की तारिक पकी करके आये, यह बेशती है, मैं क्यों सिंदा रहूं, क्यों सिंदा रहूं मैं, चलो, आप लोग निकलो, हम तीनों के मरने के लिए कुवानी में रहा क्या, कुवे में पानी घ अबी देखते जा, जीजा जी, जीजा जी, अरे इसकी बेटी हॉस्पिटल में थी न, तब खरीद लिया होगा, शेहर में दुकान ढूंड़ना कोई बड़ी बात थोड़ी ना है, पर पता नहीं इसे कैसे मिल जाता है, समझ में नहीं आता, यह तो आपकी प्राब्लम है, यह सिर्फ मेरा ही नहीं पूरे राज्जे का प्राब्लम है, जीजा जी, बाहर आईए न, जो भी बात है समझोधा कर लेते हैं, जीजा जी पर बहुत ज़्यादा प्यार आ रहा है न, इतने साले साली होने के बात भी तुम लोगों ने अगर कर क्या लिया, तुम लोगों सफारी सूट को उतार दे, मुझसे बरदास्ति हो रहा है, जब मैं मर जाओंगा, तो मेरी मयत में धूती कुर्ते में आएगा कि नी आएगा, बोल, जीजा जी, बार बार एक ही बात कर रहे है, अब अंदर जाए न, इस बुद्धिमान का, तो मैं थोबला तोड़ कर रहू यह कहां ले जाए, इस कैसिका, क्या कर रहे है अब, अरे यह क्या करेंगे, सब को बहुत जल्दी है न, तो मैं यही पर मर जाता, अरे जोड़ना है, जोटना है आपको, और भीजो हो रहे हैं हम लोगो, हम भी मर जाएंगे तो साथ, यह तो छड़, जाओ पानी ले किराए आपके परिवार में इससे शादी करो दो हिस्से में बढ़ गया है ना देखे यही आप लोग की प्रॉबलम है परिवार में राजनीती नहीं होनी चाहिए राजनीती में परिवार हो सकता है वो चाहे किसी भी लड़की से शादी कर ले पर वो सोडा वाली इस घर में नहीं आएगी हमारा भाई है हमारे घर में इस शादी करनी पड़ेगी हाँ बि खड़ कहीं का कैसे ठूस रहा थो तो उस गुड़ा सिंगहम से प्यार करती है क्या लड़कों ने बताया मैंने विश्वास नहीं किया हां मामा विश्वास कीजिए मैं सच कह रही हूं सुन मैं उसे बिल्कुल पसंद नहीं करता हूं मैं उसे बहुत पसंद करती हूं तो उ इसके घमन्द को मारना होगा उसके बाद उसकी जैदात को फिर उसको मारूंगा आवाज मत कर दिया नाराज हो क्या ऐसा कुछ नहीं है अकेला अपन महसूस हो रहा है आवाज से लग रहा है कि तुम्हारा मूड खराब है अरे बापरे मेरी आवाज संकर पता कर लोगी कि मैं किस मूड में हो तुम्हारी आँखों को देख कर समझ सकती हो कि तुम किस मूड में हो मुझे अभी तुमसे मिलना है ऐसा है क्या अच्छा अपनी आखे बंद करो अपने रूम में सारा काम खत्म करके तुम मेरे लिए वेट कर रहे हो फ्रेश होकर तुम्हारे मन पसंद पिंक नाइटी पहन कर तुम्हारे करीब सोकर तुम्हारे कस के पकड़ कर तुम्हारे माथे को चूम लिया फिर तुम्हारी आखों को और फिर तुम्हारे होटों को गस के चूम लिया मेरी शोना तुम्हें चल्दी खर पर लाकर साड़ी पैना कर सिंदुर लगा कर तुम्हें पीवी के रूप में देखना चाहता हूं मालेक हमारे केले के सारे पेड़ों को नश्ट कर दिया सब कुछ बर्बास कर दिया उन लोगों ने मालेक हमारे तौरों बैलों को किसी ने मार डाला अच्छा नहीं हुआ है अच्छा नहीं हुआ है जो सिन्देगी में कभी कुछ नहीं ही जोड़े वहां पर देखने दो पर देखने दो बेटी लुख जा बेटा नेखे तेरी का दो ख़रिज़ लक्रदो फोर के लिए पेटा नहीं पेटा पापा जोड़े नहीं जोड़े गया उनको छुपर और दिया पाम में एक छोड़ा जाओ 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 मालिक बैलों को खेतों में दफना दिया है देखे मालिक पहले ये कितने खूबसूरत लगते थे अब चारों तरफ सन्नाटा हो गया है बाई साहब पाँच हजार केले के पेंट दो प्यारे प्यारे बैल इतना सब कुछ खत्म हो जाने के बाद चाहे जितना बड़ा आदमी हो दुख तो होता ही है क्या सर घर में इतना बड़ा मातम चाया है परिवार वाले आये नहीं किसीने इलग कर दिया क्या गुड़ा सिंगम मातम है क्या नदी के किनारे बेड कटवाने में तेरा हत था न और हो सकता है उसी गुस्से में मेरे लड़के ने तुम्हारे केले के पेड़ और बैलो को अधान पर्वार करने की कोशिश किये हमको उस्पाल जिद्दा नहीं चोड़ूगा ने में चाण मुझे ज़िए था फीचे और पीछे चोड़ मुझे कोड़ा ने चांद है अरे पूरे परिवार को मिता दूगा था ने बेते कॉंदर लेकर जो ने छोड़ूंगा रहे जाड़ क्या चीज है रहे भाई ने बोलो तो आज में वोगाट डालता अरे अब यहां आगे हो तो मूल अटका के क्यों बैटे हो हमारे अर्सू जैसा लटका मिलेगा क्या देला खतम होने दो देखो फिर इसका जंडा कैसे लह राएगा मैं हमेशा आपकी मदद करूँगा आपको किसी भी चीज़ की जरूरत हो तो बेहिचक मांग सकते हैं उसने सिर्फ अच्छा इंसान होने का ढोंग किया था उसको अच्छी तरह सबक सिखाना होगा आपकी बेटी की शादी उससे नहीं हुई इसलिए दुकी मत होईए मैं कर ल अच्छी है जैसा चाओ वैसा ही होगा अरे हां के दिया इन्होंने है चोड़ दे हैं आपके बीना खर सुना सुना लग रहा है मैं भी इतने दिनों से इंतिजार कर रहा हों कि आप आओगी मा चलो न मा ऐसे घर में इतना कुछ होगा फिर भी आकर देखने का मन नहीं किया आपको मा चलो न मा दिदे दिदे ए सुन तू भी इनके साथ मिल गई है क्या है मुझसे बात नहीं करेगी मुझसे बात नहीं करना चाहती है दीदी ये मा क्या बोल रही है हमने कभीसे नousse कर द है था धीद दीदे डि मैं आपसे कि बात कर रहा हू δियुद अब क्या होगी आपको दीद मुझें हने को मैं चला जाओंगा लेकिन चेहरे मेरे चेहरे से भी नफरत हो गई है कि आपको ठीक है जब भाई कहकर आओगी न तब देख लूँगा मामा अगर मैं सिर्फ आपका भामजा होता तो यहां कभी नहीं आता आपका दोस्तों बच्पन से इसलिया हो मामा यह सब क्या हो रहा है मामा मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है मामा पुरुषत्म कितना बदल गया है आपकी शादी को रोकने के लिए वो क्या क्या नहीं कर रहा है अपने चांदनी के शादी उस कोडिया रसू से करवाने के बाद चल रही हो से चांदनी के शादी पकी करवाई है क्या वो भी है खुनी के साथ वही मेरा दामाद है अब क्या करना है कौन वो खुनी मेरी चांदनी के साथ शादी करेगा क्या मुझे गुस्ता मत दिलाओ मैं तुम सब को मार के अंदर जाओंगा मेरी बेटी की शादी मैं किसी से भी कर रहाओ इससे तुझे क्या अरे आप पागल हो गए हो क्या तुझे शादी करने के लिए लड़की मिल सकती है जिसकी किसमत में जो लेखा है वही होगा तुझा जाके उस उस सोडा वाली से शादी कर ले चंदनी मैं तुमसे बात कर रहा हूं रूको यह सब यहां पर हो क्या रहा है यह वो एक शराबी है एक खुने के साथ तुम्हारी शादी हो रही है तो मैं खामोश रहूँगा क्या रहे तुम चलो पहले मेरे साथ चलो घर पर चलते हैं तुमसे बात कर ना चले जांए चोड़ा है क्या बखबसक्रा इसे लिए एख और से खूने के साथ उसकी शादी बना चाते किसे के साथ दिरिश्टा चोड़ देते हैं मैं खून कर सकता हूं लेकिन शराब नहीं पीवाइब तो फिर मामा आज तुमने इतनी क्यों पीली मामा आँ बोला तो था मेरी दीदी का पती शराब पीकर मर गया था इसलिए मैंने ना पीने की कसम खाए थी लेकिन बहुत बेज़ दिकर दी मेरी लगा था शराब पीने से दर्द कम होगा लेकिन वो तो दर्द और भी बढ़ता जा रहा है मेरा गर खुशियों से चैक रहा था ले लेकिन आश शम शान की तरह लग रहा है दूसरे को रुलाने वाला इंसान खुद एक दिन रोता है मामा सबकी वचे मैं हूं कहा रहे हैं इसलिए किसी से ज्यादा प्यार नहीं करना चाहिए वो यह तो जखम देगा यह जखम दिलाएगा इसलिए मैं किसी से दिल नहीं आपने बच्चे को इस आलत में देखूंगे अशर नहीं सोचते नहीं तो बोला कर फैसला लेते हैं यह बहुत जरूरी है तो मुझे वहां लेकर जाएगी या नहीं नानी मैं कह रही हूं ना वहां मज जाओ मानती क्यों नहीं आज मुझे वहां जाना ही है बहुत दिनों से सब्सक्राइब कर रही थी कर दो कार में रहना मैं बात करके आता हूं ठीक है पापा अरे सुनो कहा हो अभी आई जी बताए क्या लें गया नहीं वो सब कुछ नहीं चाहिए जी है नमस्ते आपके सामने अचानक आकर ख़ड़ा हो गया आप सोचकर उलजन में होंगे ना करी निया जब कॉलेज से आ रही थी तो कुछ लोगों ने उसके साथ छेड़ चाड़ की कि निया किसी तरह उनसे संभलका रात हो गई पूछताच करने के बाद पता चला कि वो कोड़ी आरसू के आदमी निकले मेरे लिए मेरी बेटी ही सब कुछ है उसे सही सलामत आपके घर म में सौंब्दू तो मुझे चैन मिलेगा अब इस बारे में आप क्या सोचते हैं वो आप बता सकते हैं मैं पहुंच गया हूँ जो कुछ भी होगा आपको बताऊंगा ठीक है आओ आओ आजाओ बेटा आओ आओ आजाओ बहुत दिनों बाद आए आजाओ बैटकर बातें करते हैं अरे बाहर क्यों खड़े हो आजाओ अंदर आओ मैं यहीं पड़ी कूँ बड़ा आया बैटने के लिए बोल रहा है क्या बात है बापा सबको बाहर बैठा कर रखा है अरे ऐसे ही बाहर बैठकर बातें करेंगे न तुम बैठो न आओ दरसल मैंने एक फैसला किया है क्योंकि मेरी उम्र हो चुकी है इसलिए मैं चाहता हूँ कि मेरी सारी जायदाद सभी बच्चों में बराबर बराबर बांट दिया जाए इसलिए सबको बुलाया है मैंने मुनिम जी जरा कागजात वगरे लेकर आईए बड़ी बेटी महा लक्ष्मी तुझे क्या चाहिए बता पापा अभी ये सब क्यों तुझे वो फार्म हाउस पसंद है न तो तू वो रख ले वैभो लक्ष्मी बेटी तुझे क्या चाहिए मुझे कुछ नहीं चाहिए मैंने उससे पूछा था कि तुझे जायदाद या लड़की में से क्या चाहिए तो उसने का था पापा मैं खुद कमा लूँ उस लड़की से उसकी शादी करवा होगे यही कहना है ना आपको क्या फरक पड़ता है अच्छी तरह से सुन ले इस जायदाद में तुझे कुछ ठीकाना है अब अगर ऐसा मेरे मन में आही गया है तो उसे हो जाने दोना शो जाई जायदाद का मालिक नहीं होता तो कोई अपनी बेटी इसे देता क्या सवाल ही नहीं उठता है इसलिए मैं जायदाद का बंटवारा करना चाहता हूं फिर सारी मुश्किलें खत्म मतलब हम उनों जायदाद के लालश में शादी करवाना चाहते थे, रिष्टेदारी कोई माधने नहीं रखती क्या, हम लड़के से शादी करवाना चाहते थे, शायदाद सें, क्यों तुम ऐसी बात कर रही हो, तुम मरा प्यार मुझे पता नहीं है क्या, कैसे मज़ा कुण आरे, अरे तुम लोगों को अपने बाप के बारे में पता नहीं चला तुम लोगों को तुम्हारी कीमत देकर तुम्हारा मुझ बंद कर वा कर अपने बेटे की शादी कहीं और करवाना चाहते हैं तुम लोगों को बाहर B gods और समधी को अंदर बैठा कर यहां क्या चल रहा है वो दिखाना चाहरे हैं और वो अंदर बैठकर हमारी बाते सुन रहे हैं मुझे लगा ही था यह कोई तरीका होता है क्या ऐसे भी अपने दामाद को इज़त देता है क्या पहले दिन के ले के पत्ते पर खाना दूसरे दिन अचाहते देते जमीन पर एदेवी मा कहवाद बोलने के लिए तुझे यही टाइम मिला क्या चल निकलते हैं अब रुक जाए ऐसा कुछ नहीं है क्यों बिना मतलब की बात कर रहा हूं मैं कर रहा हूं है जो आया है उसकी तो जरूत है और जो आने वाला है तुम लोगों को शुरू कर दिया है उसका परिवार वैसे इतना भी पूरा नहीं है सुनिए पहले आप अंदर आये चलिए तुझे मेरे साथ आ रहा है तो नहीं तो फिर तुभी यही रहे जबाब जा रहे हैं तो मेरा यहां च्या का अरे सुनिए बातों को उलजा कर जाने से क्या फाइद बढ़ी बाति क्यों रूखोंगी आज के बाद इस घर से मेरा कोई संबंद नहीं है अब इस घर में किसी की मौत भी हो जाए तब भी यहां नहीं आउगी बहुत अच्छी बात है जो मेरी बात नहीं समझ रहा है वहां से चला जाए तो बहतर है बापा वह गुसे में बात क रिष्टे से आओगे और यह मामा के रिष्टे से आएगा वह क्रिया कल्म का सामात मुझे आभी दे दो मैं चली जाती हूँ यह रिष्टा रखने से चाहें कि मैं खुदी जलकर मर जाओ अरे क्या बोल रही है तो गर के अंदर जाओ और कफन लाकर इसके मूह पर फैंक दो पापा आप यहीं कैसी बाते कर रहे है पापा है यह सब अपने मूह से नहीं बोल रहे हैं पापा कोई penguin को भढ़का रहा है लेकिन आप गुछ मत बोल दे नहां पापा ओडिए ऑना नुहां कर ले आओ कफन दी fundamental है मारू जाओ मालके मतलब हमारा भी अंजाम यह होगा क्या आप जो कह रहे हैं बिल्कुल भी सही नहीं है गलत है हाँ सही का ठीक कह रही हो इज़त देने की बात करके बेज़त कर रही हो खुश रहो हमारे चार दामाद अलग अलग कोक से जन्मे है इसलिए उनकी सोच अलग है लेकिन तुम सब तो एक ही कोक से जन्मी हो फिर तुमारी सोच अलग कैसे हो सकती है तुम लोगों का ख्याल रखने के लिए एक लड़के को जन्म दिया था आज जब कि वो तकलीफ में ह तो तुम सब स्वार्थी हो गई हो हमने जिस फसल को अपना बच्चा समझा वो लोग उसको काट कर चले गए पूरा गाउं यहां आया पर तुम लोगों का आने का मन नहीं किया हर वक्त दूसरों के बारे में सोचने वाले को यह दुनिया रोलाती है यही आज का दस्तूर बन गया है पर मैं अपने बच्चे को रोते नहीं देख सकता मैंने उसी दिन इससे कहा था कि अगर हमारे परिवार में से कोई एक भी यहां नहीं आया तो तेरी शादी नहीं होगी तुम लोग आओ या ना आओ यह शादी तो जरूर होगी और यह फैसला मैंने सोच समझ कर क्योंकि मुझे अपने बेटी की खुश्यां प्यारी है आप लोग मुझे माफ कर दीजिए आप लोग को आपस में जगडने की जरूरत नहीं है आपके परिवार को मैं बिखेरना नहीं चाहता आप इसकी शादी कहीं भी करवाईए आपके परिवार को तोड़ने की वज़ का इसे बात की ना तो मुझे से बुरा कोई नहीं होगा इज़्जत से बात किशी क्या रहे है क्या रहे मारने आ रहा है क्या रहे क्या आपके शांतों जाहिए अब अरे क्या हो रहा है इसका जवाब तुमने हाथ उचाया इसका जवाब तुम्हें देना होगा महरबानी करके सब लोग यहां से चले जाएए मैं कर रहा हूँ चले जाएए दादी मेरी एक मदद कर सकती हो बोल मेरे बच्चे क्या करना है आज तक मैंने तुम लोगों से कुछ नहीं मांगा है 90 साल की हो गई हूँ सब लोग मिलकर मंदिर में मेरे सिर पर एक लोटा पानी डाल दोगे तो मैं चैन से मर सकूँगी मेरी आत्मा को शांती मिल जाएगी जब बुलाएंगे तब जाएंगे突 जाने के लिए कहेंगे तब चले जाएंगे हमने मीरी बस समझके रखाएगा एक दिन की बारश से तुम्हारा सारा रिष्टा शक्कर की तरह पानी में घुल गया इतना बड़ा परिवार होते हुए मैं अपने दिल की बात किसी को नहीं बता सकती आज मेरे पास कोई भी नहीं है अब उस घर में कदम कौन रखेगा वैसे किसी मंदिर या मंडप में भी करवा सकते हैं देख अगर तू चाहेगी तो सब को इकठा करके एक साथ ला सकती है ए छोटी जब तक मैं जिन्दा हूँ तो मुझे मिलने नहीं आई जब मर जाओंगी तब मुझे माला पहनाने तो आएगी न या फिर उस वक भी नहीं आएगी तेरी उस भटबटी पर वैट कर मेरी तो कमर ही तूट गई चलना भी मुश्किल हो गया है बेटा तेरी सब ही बहने आने को तयार हैं दादी के प्रोग्राम में पुरा गाहाँ आएगा तो सब दीदिया नहीं आएगी क्या घर का काम है तो करना ही पड़ेगा करते हैं क Hai नानी चलनो कहा तुमारी मा कारिक्रम है हम सब के खुशियों के लिए हमारी प्रणी ने मंदिर की कितण सद्ष्ध चोडिय होंगी हम्ने क्रम जाना चाहिए न आ रही है रही हैं काहा brightness नहीं आ रही हूं नहीं नहीं आ रही हैं तर अब्लभ तो में रहने में किल ओए पा हूं बुल सब्सक्वान जर्टे जर सिता को तो नियों झाहिए ता नहलं को एंडिये इसे निल्टे डिर्य पैश्ड सुन्थ ओंसे विल गाईक सब लुए सो आजा आजायओ ॥ut क्या हुआ जी तामर मलालन सेंडियार का इस गाव में बहुत बड़ा नाम है तुम्हारे घर में जो ये खाना देने वाले हैं उनके लिए में निलाम नहीं कर सकता कोल भी एरा-गेरा आजाता यहां पर तो सुनिया मेरी बात तो सुनिया सुनिया तो नाम बड़ी चीज होती ह क्या हुआ मीनिबस लिए यू-mother के लिया यह यू-mother ले गडर के क्यों जा रहा है आए नमस्पे I yeah आओ बेटी आए नमस्ते बेटी वेलकम वेलकम आपसे नमस्ते आओ बेटी चलिये चलिये इतनी अकड़के क्यों जा रही है आए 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 यही एक इंसाने जो बिना बुला आता है बहुत सही आदमी आए आए नमस्ते नमस्ते आ रहा हूँ आ रहा हूँ भाई भाई इस फंक्शन में घुस कर दंगा करके तुझे मारने का प्लान किया है जरा बच क्या है ठीक है ना बता दे रहा हूँ कितने लोग हैं अपने जीजा से समब्द कर रहना सब का खोळगा पुछा दिया से अभल कर ना नमस्ते मेरा फॉर्स तब बता था ठीक है न... ठीक है ना नमस्ते Loreeeeeeeeee डेंस्टेनमस्तेAllत King क्या माम अमा देकार इनसान हैे वह जिससे आप खड़े वा गर के बात कर रहा molé थे आदमी रखोना सिरफ उसी को आता है मैंने भी अपने खर में आदमी रखे हैं वो अपनी पार्टी गया है चला जा दिखते हैं जीती रहो बेटी हमेशा खुश रहो अरे आप आपका पैर छुना तो मेरा सोभागे है हमेशा खुश रहो आप जाएए न तू जो कुछ कर रहा है वो हर किसी के बस की बात नहीं है बेटा तेरा दिल बहुत बड़ा है हमेशा खुश हो सदा सहादन रहो बेटी हाँ आप से बोलना हो इस फंक्शन में आकर आप लोगों ने इसकी शोबा बढ़ाई है कम से कम खाना वाना खा करके जाईएगा आप तो ऐसे जा रहे जैसे पराय में आये थे गाली दिना तो मुँपे दो ऐसे दिल में रखकर के मत घुमो बाई आग है तो बुजाना तो पड़ेगा इना खाना खा कर जाएगा अरे सुनो इस घर की लड़की से शाइदी किये इस नाते यहां आया हूँ मैं मेरा मुँ मत खुलवाओ आपके अंदर अकड़ और घमण कुछ जादा ही दिख रहा है मुझे अपने आपको जंगल का शेर समझते हैं क्या हाँ मैं शेर हूँ बोल क्या कर सकता है बोलना गुसा है तो यहीं थोक दोना बेटा गुसा कच्रे की तरह होता है कौन मैं गुसा कर रहा हूँ मैं बस एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि मेरी बेटी से बढ़कर उसमें ऐसा क्या है क्यों ऐसा किया क्यों मेरा मुँ खुलवा रहे हो सुनिए आपको जरा भी अकल है क्या सबकी वज़े वो है और आप उससे बात कर रहे हैं वो तो ऐसे खड़ा है जैसे कुछ हुआ ही ना हो मासूम बन कर मुझे तो लगता है अपने ससुर को यहीं कहीं छिपा कर रखा होगा हमें यहां बेज़दी करवाने के लिए बुलाया था मा ए छोड़ मा दीदी मेरी बात तो सुनो मैं कल ही अपनी बेटी की शादी करवा दूँगी अपने आपको मामा बता कर मैं ही माला पहनाऊंगी इसे और अगर ऐसा नहीं किया तो मेरा नाम बदल देना भाई भाई कहकर इसको हमने सर पर उठा कर रखा था लेकिन इसने तो हमारे दिल को मटके की तरह तोड़ दिया है आज तक हम सब बेहनों के बीच में जित्ती भी खुशियां थी आज वो खुशियां रही ही नहीं सम लोग एक दूसरे को मूँ फेर कर चली जाती है अपना पर नाम की कोई चीज रही ही नहीं दूसरे की खुशियों के लिए तुमने हमारी खुशियों की बली चड़ा दी उसमें ऐसा क्या है जो तू उसे पसंद करता है इसे पकड़िये मा अब मैं कुछ बोल सकती हूँ देखो अभी तुम लोग मंदिर के अंदर खड़े हो अपने दिल पर हाथ रख कर सोचो क्या तुम्हारा भाई तुम लोगों के लिए अच्छा साबीत नहीं हुआ तेरा पती बेरोजगार था उसे मीनी बस खरीद कर किसने दी तेरे भाई नहीं दी थी ना करस से पैसे लिए थे आज तक उस बस के लिए करजा भर रहा है बिचार तेरा भाई और तू ऐसी बाते कर रही है और तेरे बच्चों को किसने पढ़ाए ये तो बता तीन लड़कियों की शादी करवानी है इसलिए बैंक में पैसे डिपॉजिट करके रखे और तुम लोग इस तरह की बाते करती हो उसके बारे में शर्म नहीं आती बैसाखी हो, पोंगल हो, दिपावली हो हर्तवयाहार में तुम लोगों के लिए क्या नहीं किया उसने और तुम लोगों की जरन दिन पर जो किया है उसके उलाहना मत करो इससे बहतर होता कि नहीं करते ये बोल रही है तो इनको बोल ले दो ना मा मैं इनको कोई उलाहना नहीं दे रही बस इन्हें सब याद दिला रही हूँ, क्या मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी की बेटियों की शादी बड़े अच्छे घर में हो, लेकिन मुझे नहीं पता था कि ये लोग क्या चाहती है, किस तरह की बाते सोचती है, क्या एक मा के दिल में अपने बेटे के लिए कुछ इच् तुम लोग खुश रो इसलिए हम लोगोंने क्या कुछ नहीं किया, सब के गाईश पूरी करने के कुशिश की है, तुम लोग जानती हो कि जो जिम्मेदारिया तुम्हारे पतियों को रिभानी थी, वो सारे जिम्मेदारिया मेरे बेटे ने निभाई, ये सारे बोज उठा कितनी सेवा कि कितना पीजी पठका सब कुछ भूल गई तुम लोग और आज देखो कितना अकेला कर दिया है मेरे बेटे को हलो लाइन पर हो क्या कहा मर गए इसके पावन मन को कोई समझ नहीं पाया हम लोग तेरे पैर दोकर पानी पिये तब भी कम है माफ कर दे हम सबको बहुत भला बुरा कहाना हमने तुछ से मेरे पाते कि कितनी मतत किये तुने इस पार माफ नहीं करेगा कि अपनी बेहन को बढ़ा देल है तेरा माफ कर दे नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है सालि ऑप मुझे माफ कर दो अरह बात नहीं यहीं गुस्ट है ना आपके मन में इस लिए एक दूसरे से इस तरख मूह फेर पहर जा रहे चाओ तो मुझे गाली दो-एप लोगों का हक है मुझे मारना है तो मार लो मेरे साथ जो भी करोगे आप लोग जो कुछ भी कर रहे हो ना वो भी एक तरे का प्यार ही है और मैं भी जो कर रहा हूँ वो एक तरे का प्यार है अभी आप लोग मेरा गुनहा बता रहे हो कि मैंने आप लोगों के कहने परशादी नहीं की लेकिन कोई मेरी मजबूरी समझ सकता है मेरी परवरिश के बारे में बात करने लग गए आप कहरे हैं कि आपने मुझे ऐसे पाला उस बात के लिए मैं आपका कर्जदार हूँ और ये भी ऐसा ही बात कर रही है कहरे है तेरे बच्पन में मैंने तरह मुर्णन करवाया था अरे लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं हो सकता न कि मुझे उसे प्यार हो जाए जब भी मैं उसे देखता हूँ तो उसके चहरे पर मुझे अपने वेंद दिखाए देती है मैं कैसे अपना घर उसके साथ बसा सकता हूँ अरे मुझे बचपन से आप लोग देखते हैं आ रहे हो आपकी इज़ा की अनुसार अगर शादी करूँ तो दो लोगों की जिंदगी बरबाद होगी मैं किसी के मन को ठेस नहीं पहुचाना चाहता दीदी के मन को ठेस नहीं पहुचनी चाहिए रिष्टेदारी तूटनी नहीं चाहिए इसलिए 40 साल के मामा से 16 साल की लड़की की शादी करवा देते वो बच्चों को जनम देकर आभी भी तकली भोग रही है सब हम लोग नहीं देखते अगर मैं इससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा और अगर उससे शादी करूँगा तो इसको दुख होगा दोनों को भी कोई दुख ना हो इसलिए मैंने बाहर जानी की कुशिश की और वो मेरी सिंदगी में आए और हम दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे शायद भगवान की यही चाहिए इसलिए मैंने आप सबको बताया और इस बात को लेकर आपने एक दुसरे से मूझ फेर लिया ठीक है अबी बताईए मैं इस से शादी करूँ कर लेता हूँ या चंदा से शादी करनी है या फिर दोनों से शादी करनी है बोलिए है अपने धरम में दोशादी करना कोई बड़ी बात नहीं है आप लोग जो बोलोंगे हो मैं कर लूँगा लेकिन रिष्टा नहीं टूटे किसी का दिल दुखना नहीं चाहिए वरना मुझे बहुत तकलीफ होगी रिष्टेदारी में शादी करके हर कोई खुशी रहता है बेटा तुम भी कर लो मुझे नहीं चाहिए मुझे ये बातें करना हसना मिल चुल कर रहना मुझे किसी में अलग अलग चीज़ें पसंद नहीं है पर सर्फ तुम में पसंद है गुणा तुम हमेशा ऐसे रहना अच्छी बात है इसके कोई पिता नहीं है तो इसी से शादी करवा देते हैं मुझसे शादी करने के लिए तुम तैयार होना गुणा शादी कर लूँगा तुम हुचतो रहोगे ना गुणा कोशिश करूँगा मैं तुम्हें किसी चीज़ की कमी ने होने दूगा आपको रोना भी आता है यह मुझे नहीं पता था अब गुरोते हुए देखूंगे, ऐसा कभी नहीं सोचा था, सब को हसाते हो, सब के लिए जोकर बन कर गूमते हो लेकिन आज हम सब को, हम सब को रुला दिया गुड़ा, ऐसा क्यूं किया गुड़ा, ऐसा क्यूं किया ऐसा कुछ नहीं है यह हमारी जायदाद है जिस लड़की को यह पसंद करता है उसी लड़की से इसकी शादी करवाएंगी अगर किसी ने रोका तो उसके टुकड़े टुकड़े कर दूंगी मेरी मा अभी इसके गले में मंगल सुत्रे पहनाने को क्या रही है इन लोगोंने मुझे बुलाया इसलिए यहां आई हूँ मेरे पापा इस रिष्टे के लिए रासी नहीं होगा दरो मत बेटी मेरे मामा बहुत गुस्से में है हालात अपने आप परिस्थितियों को बदल देता है मैं तुमारे पापा से बात करूँगा निश्चन्द होकर जाओ हमने तुझे अपने परिवार का हिस्सा समझा था उस कोड़ यार सुने हमारे परिवार के गले पे तलवार रखी है मेरे सामने और कोई रास्ता नहीं है मेरे सारे रिष्टेदार नीचे बैठ जाओ रास पास में कोई नए चरा बैठा है यह ना एक तुख़़ा इसे बैठा है तुलाइन पर है क्या है चुपकर वार करता है कायर मर्द का बच्चा है तो सामने आकर मेरे बेटे से मुकाब्ला कर चलो बेठा आज़ो चलो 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 सुन बेठा इसे इसके घर पर पहुँचा दे ठीक है पापा गोड़ा सिंगाम तेरा बाप मैं मर्द हूँ की नहीं यह पूछ रहा था इसलिए मैं आया हो सिर्फ तू लड़की उठा सकता है क्या मैं भी उठा सकता हो तूने एक को उठाया मैंने दो लड़कियों को उठाया दो नहीं भाई तीन अरे बच्चों को भी नहीं छोड़ेगा क्या उसको यहां छोड़ के बाक्यों के लेकर जा चलो उत्रो अरे हो लड़कियों हाई डर लग रहा है क्या डर हमें क्यों डर लगीगा जब तुम हमारे साथ हो छुटे मामा अच्छी तरह से पिटाए करना हम फाइट देखने आए तुम दोनों भारा हो क्यों मैं जिसको मारता हूं उसका वसन कम से कम पचास किलो होना चाहिए तुम दोनों अंडर वेटो गेट आउट चलो आओ अच्छा वैसे इसमें कोई किसान है क्या वो लोग मेरी तरफ आ जाओ किसलिए किसान के पेट पे पहली इलाज पड़ चुकी है ना उसको मैं भी मारू क्या किसान किसान को नहीं मार सकता है इसलिए बोल रहा हूं किसान किसान के पास ही जाएगा ना जा रहा हूं और यहां पर बीपे शुगर हार्ट पिशन ऐसा कोई है क्या अगर है तो इस तरफ आ जाओ आ मेरे को है मुझे भी कभी थेतों में काम करके हाथ एकदम कड़क हो चुके हैं अभी इतना मारूंगा ना मार रहे मुझे हाथ एनकी हटी पस ने एक कर दो एक कर दो मां कि वुपी नजयो कि वुपी हुपी क्षिश हाई जाउर बिल्ऌस युपी वुपी हाई यʊ एए! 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 मैंने जिनको आपने भाई की तरह पाला था उनको तुम लोग ने माड़ा ला एए! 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 हाई प्रेंज आज हमारे खर में शादी है हमारे गुणा सिंखम की आज हमारा पूरा परिवार यहां इकठा है तो कितना अच्छा लग रहा है इसे कहते हैं खुशाल और भरा पूरा परिवार चलो अच्छा है कम से कम सब लोग एक तो हो गए